हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा चित्रकला का जो पेपर वायरल किया गया है, यहाँ पे इसका हल देखने वाले हैं और साथ में बताने वाले हैं कि आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में जो 6 मार्च का आप सभी को चित्रकला का पेपर आने वाला है, उसमें किस प्रकार के प्रश्न आने वाले हैं और कौन सा प्रश्न आप सभी को करना है और कौन सा प्रश्न आप सभी को छोड़ना है। ठीक है, तो फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा जितने भी पेपर वायरल किए गए हैं उन सभी पेपरों का सॉल्यूशन आप ज़रूर देखिए। अभी तक नहीं देखे हैं तो आप वीडियो के प्लेलिस्ट से जाके आप सभी के पेपर देख सकते हैं। ये पेपर इतने ज़्यादा इम्पोर्टेंट आप सभी के लिए है कि आपके जो देखिए आपके 2023 में, ठीक है, जो बोर्ड का एग्ज़ाम हुआ था उसमें आपके जो मॉडल पेपर था उसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन पूछा गया था। तो इस साल जो 2024 में स छः मार्च को चित्रकला का पेपर होने वाला है, उसमें भी आपके मॉडल पेपर में से मैक्सिमम सवाल आने वाले हैं। तो आप इन प्रश्नों को ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। यदि आप इस पेपर को 5 मार्च के रात को देख के चले जाते हैं तो 6 मार्च को आपको 100% गारंटी देते हैं कि आप 95% अंक लाने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स आप वीडियो का लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए आपका ये क्या है कि केवल प्रश्न पत्र है, तो इसका आंसर आप सभी को बताएंगे। देखिए आपको जो प्रश्न पत्र को हल करने के लिए समय मिलेगा 3 घंटा 15 मिनट का समय मिलेगा। यहाँ पे पूर्णांक जो रहेगा 70 नंबर का। देखिए फ्रेंड्स, आप किसी भी पेपर का निर्देश पढ़िए या मत पढ़िए, लेकिन जो चित्रकला के जो सामान्य निर्देश दिए रहेंगे इसको आपको पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए कि इसमें आपको जितने भी प्रश्न दिए रहते हैं सभी प्रश्न आपको करना नहीं रहता है, तो उसमें से बहुत से मैक्सिमम प्रश्नों को आपको छोड़ना रहता है। इसीलिए इसके जो सामान्य निर्देश रहेंगे इसको आप जरूर पढ़िएगा। देखिए आपका पहला क्या है कि अपना अनुक्रमांक दिए गए ड्राइंग शीट के कवर पेज पर स्पष्ट अंकों एवं शब्दों में लिखिए तथा केंद्र व्यवस्थापक की हस्ताक्षर युक्त मोहर प्रत्येक प्रपत्र पर लगवा कर कक्ष निरीक्षक से सभी पृष्ठों पर स्पष्ट हस्ताक्षर भी करवाना है। आपको जो कवर पेज मिलेगा तो उस पर स्पष्ट रूप से आपको क्या करना है, अपना अंक लिखना है और शब्द को शब्दों में जरूर स्पष्ट रूप से लिख के अपना मोहर जरूर लगवा लीजिएगा। अब देखिए इसमें क्या है कि प्रश्न पत्र जो क, ख और ग तीन खंडों में विभक्त है, तीनों खंडों को हल करना अनिवार्य है। ठीक है, अब देखिए खंड क स्टार्ट होता है। खंड क में क्या है कि इस खंड में आलेखन कला, प्राविधिक कला के प्रत्येक 20 बहुविकल्पी प्रश्न है। इसमें से 20 बहुविकल्पी प्रश्न का उत्तर देना है और ये उत्तर जो देना है किस पे देना है, तो ओ एम आर सीट पर देना है। समझ में आ गया ना। अब चलिए इसके प्रश्नों को देखते हैं। देखिए यहाँ पे जो आलेखन कला है टोटल कितने नंबर का रहेगा, 20 अंक का है और प्रत्येक प्रश्न क्या रहेगा, एक एक नंबर का है।
अब देखिए पहला नंबर का प्रश्न क्या है कि मुख्य रंग कितने होते हैं, तो इसको जरूर आप तैयार कर लीजिएगा। मुख्य रंग कितने होते हैं, तो मुख्य रंगों की संख्या टोटल कितना होता है, तीन होता है। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कि शीतल रंग कौन सा होता है, तो आपको शीतल रंग बताना है। तो शीतल रंग में क्या आता है आपका, हरा आता है। तो शीतल रंग के कौन अंतर्गत कौन आएगा, तो हरा। इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए आप कि गर्म रंग कौन सा है, तो गर्म रंग के अंतर्गत कौन सा रंग आता है आपका, तो लाल रंग। तो लाल रंग आपका क्या है, गर्म रंग होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए चौथा नंबर का कि ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं। ठीक है, ओस्टवाल्ड चक्र में बताना है कि टोटल कितने रंग होते हैं, तो ओस्टवाल्ड चक्र में टोटल आठ रंग होते हैं। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, क वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, अगला देखिए द्वितीय रंग कौन सा है, तो द्वितीय रंग की संख्या टोटल तो तीन होता है, इसमें से बताना है कि द्वितीय रंग कौन सा है। देखिए आपका लाल हुआ, पीला हुआ और नीला, ये सब प्राथमिक रंग के अंतर्गत आते हैं। यहाँ पूछा द्वितीय रंग, तो ऑप्शन में नारंगी जो है आपका द्वितीय रंग के अंतर्गत आता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप याद रखिए द्वितीय रंग रंग कौन सा है, तो नारंगी। अगला देखिए छठवां नंबर का कि तटस्थ रंग कौन सा है। देखिए आपका तटस्थ रंग के अंतर्गत जो आता है सफ़ेद और काला जो होते हैं तटस्थ रंग के अंतर्गत आते हैं। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका सातवां नंबर का सवाल है प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन से हैं। तभी आपको बताया है ना प्राथमिक और मुख्य रंग कौन सा है, तो प्राथमिक अथवा मुख्य रंग जो होता है लाल होता है, नीला होता है, पीला। तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, कौन से रंगों का माध्यम पारदर्शी होता है ना, तो कौन से रंगों का माध्यम पारदर्शी होता है, तो तैल रंग का माध्यम क्या होता है, पारदर्शी। तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा होता है, तो सफ़ेद का विरोधी रंग तो आप सभी को पता होता है क्या होता है, काला। तो सफ़ेद का विरोधी रंग क्या होता है, काला। तो ऑप्शन में देखिए क वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, सफ़ेद का विरोधी रंग काला होता है। अगला देखिए ये दसवां नंबर का कि लाल रंग, देखिए लाल रंग में यदि आप नीला रंग मिलाते हैं तो कौन सा रंग बनता है। ठीक है, तो लाल रंग में यदि आप नीला रंग मिलाते हैं तो आपका बैगनी रंग मिलता है। क्या मिलता है, बैगनी। लाल में यदि क्या मिलाते हैं, नीला रंग, तो बैगनी मिलता है। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए ग्यारह नंबर का कि पीले रंग में यदि लाल रंग मिलाते हैं तो कौन सा रंग आपको मिलता है। ठीक है, तो पीला में यदि लाल मिलाते हैं तो क्या मिलता है आपको, नारंगी मिलता है। याद रखिएगा क्या मिलता है, नारंगी। तो पीला में लाल मिलाएंगे तो क्या मिलेगा, नारंगी। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला बारहवां नंबर का देखिए, द्वितीय रंग कितने होते हैं? तो द्वितीय रंगों की संख्या कितना होता है? टोटल तीन होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए कि पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है? जैसे सफ़ेद का काला होता है, उसी तरह पीले का जो विरोधी रंग कौन सा होता है? तो पीले का जो विरोधी रंग होता है नीला होता है। क्या होता है आपका? नीला। तो पीले का विरोधी रंग नीला है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो इंद्रधनुष में टोटल कितने रंग होते हैं? टोटल सात रंग होते हैं। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा कि इंद्रधनुष में टोटल सात रंग होते हैं। ठीक है, पंद्रहवा देखिए, कला शब्द किस भाषा का है? तो कला जो शब्द है आपका संस्कृति भाषा का है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। कला किस भाषा का है? तो संस्कृति भाषा का है। अगला देखिए सोलहवां नंबर का कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है? तो किससे बनाई गई रेखा सबसे अधिक काली होती है? तो होता है टू बी। क्या होता है? To be. B मतलब होता है ब्लैक। ब्लैक से याद रख सकते हैं कि काला होता है ब्लैक माने ना। तो क्या हो जाएगा कि सबसे अधिक काली रेखा किससे बनेगी? टू बी से। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा हल्की होती है? ठीक है, तो हल्की किससे बनेगा? तो टू एच से। ठीक है, तो हल्की किससे बनेगा? जब काला बना टू बी से तो हल्का बनेगा टू एच से। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का कि फूल और कली के बाहरी रेखाओं को बनाने के लिए किस नंबर के ब्रश का प्रयोग करेंगे ना। तो फूल हुआ और कली हुआ, इसके बाहरी रेखा को बनाना है तो किस ब्रश का प्रयोग करेंगे? तो ब्रश का प्रयोग करते हैं टू नंबर का। किसका करते हैं? टू नंबर का। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए, बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं ना। आपको बताना है कि बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं। ये कितने प्रकार के होते हैं? टोटल चार प्रकार के। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही होगा। बीसवां नंबर देखिए, छत के केंद्र को अलंकृत करने के लिए कौन सा आलेखन उपयुक्त होता है? ठीक है, तो कौन सा होता है? देखिए ये छत का केंद्र है ना, तो केंद्र से याद रख सकते हैं केंद्रीय आलेखन। इसे क्या बोलेंगे? केंद्रीय आलेखन। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए आलेखन से संबंधित जो प्रश्न कराए टोटल बीस कराए हैं। अथवा में देखिए दिया है, यदि वो प्रश्न आपको नहीं आता है तो प्राविधिक कला से बीस प्रश्न रहेंगे, इस प्रश्न को आप कर सकते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पे क्या है, सेकेंड वाला जो अथवा में दिया है, यहाँ पे क्या चार विकल्प दिए गए हैं जिसका आंसर आपको एम आर सीट पर ही देना है। तो अथवा में दिया है तो चाहे आप आलेखन वाला कीजिएगा चाहे प्राविधि वाला कर सकते हैं। देखिए इसका पहला क्या प्रश्न है कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? तो समबाहु कोण का प्रत्येक कोण साठ अंश का होता है। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही होगा। अगला है कि संपूर्ण कोण होता है, तो संपूर्ण कोण का मतलब कितना होता है? तो तीन सौ साठ अंश होता है। तो संपूर्ण कोण कितने अंश का होता है? तो तीन सौ साठ का। तो इसका सही जवाब क्या होगा? क वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए आपका तीसरा नंबर का कि समकोण कितने अंश का होता है? तो समकोण आपके कितने अंश का होता है? नब्बे अंश का ना। इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही होगा।
अगला चौथा नंबर का देखिए, वर्ग का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? चाहे वर्ग हो चाहे आयत हो, इसका प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? तो नब्बे अंश का होता है। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए, एक वर्ग के आंतरिक कोण का योग होता है। एक वर्ग हो या एक आयत हो, उसके आंतरिक कोणों का योग हमेशा कितना होता है? तीन सौ साठ होता है। इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है? तो अभी बताएं आपको सबसे अधिक काली किससे बनता है? तो टू बी पेंसिल से बनता है। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए सातवां नंबर का, वर्ग की चारों भुजाओं की नाप क्या होता है? तो जैसे वर्ग होता है तो वर्ग की चारों भुजा आपस में क्या होती है? चारों भुजा आपस में बराबर होती है। तो चारों भुजा बराबर होती है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? क वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए, मापनी में पहले बड़े मुख्य भाग पर लिखा होता है, जो स्केल होता है उस पर मुख्य भाग पर क्या लिखा होता है? तो शून्य लिखा होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? क वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, जैसे स्केल में देखे होंगे ना, स्केल में जो बड़ा वाला खाना रहता है सबसे स्टार्टिंग में शून्य लिखा होता है, तो इसका क्या होगा? शून्य होगा। अगला देखिए नौवां नंबर का कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? तो ये सबसे ज़्यादा सिंपल सवाल है कि एक मीटर में कितना होता है? सौ सेंटीमीटर होता है। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए दसवां नंबर का, वृत्त का आकार होता है। तो आप सभी को पता है कि वृत्त का आकार कैसा, गोले का आकार की तरह होता है। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए ग्यारह नंबर का कि इनमें से कौन सा आकार आयताकार है? यानी आयताकार का मतलब क्या होता है कि आमने सामने की जो भुजा होती है बराबर होती है। ये भुजा इसके बराबर होगा, ये दोनों भुजा इस भुजा के बराबर होगा, तो इसका ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए बारह नंबर का क्या है कि इनमें से कौन सा आकार त्रिभुज के आकार का है? तो त्रिभुज के आकार का क्या होता है? ये त्रिभुज है, त्रिभुज के आकार में मतलब तीन भुजाएं होती है, तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए ते, तेरहवां नंबर का, रेखा किसे कहते हैं? रेखा देखिए फ्रेंड्स, जैसे दो बिंदु होता है, दो बिंदुओं के बीच की दूरी ही तो रेखा कहलाती है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? क वाला, कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी क्या कहलाती है? रेखा कहलाती है। चौदह नंबर का देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक अधिक कोण है? अब अधिक कोण बताना है, तो अधिक कोण का मतलब क्या होता है कि नब्बे अंश से बड़ा होना चाहिए लेकिन एक सौ अस्सी अंश से छोटा होना चाहिए। एक सौ अस्सी अंश से क्या होना चाहिए? छोटा। तो नब्बे अंश से बड़ा एक सौ अस्सी अंश से छोटा है तो उसे क्या बोलेंगे? अधिक कोण। देखिए इसका सही जवाब क्या होगा? क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं? समबाहु त्रिभुज में क्या होता है? देखिए यहाँ पे क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। समबाहु त्रिभुज में तीनों भुजाएं आपस में बराबर होता है, प्रत्येक कोण जो होता है आपस में बराबर होता है। तो ऑप्शन चलिए पढ़ते हैं। इसके तीनों भुजाओं के अंतःकोण बराबर होते हैं, ये वाला ऑप्शन सही है। इसके तीनों भुजाएं छोटी बड़ी होती है लेकिन गलत है। आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है, ये भी गलत है। यहाँ पे इसकी तीनों भुजाओं के अंतःकोण क्या होते हैं? बराबर होते हैं। इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, सोलहवां नंबर देखिए, 180 अंश के कोण को क्या कहते हैं? तो 180 अंश जैसे कहाँ बनता है, यही बनता है ना, तो इसे क्या बोलेंगे, ऋजुरेखीय कोण बोलते हैं। तो इससे क्या होगा, इसका सही जवाब क वाला सरल कोण बोलेंगे या उसे ऋजुरेखीय कोण बोलते हैं। अगला देखिए सत्रह नंबर का सवाल क्या है आपका, वर्ग किसे कहते हैं? तभी बताएं कि वर्ग की चारों भुजाएं आपस में क्या होती है, बराबर होती है। तो जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती है तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का कि एक डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? एक डेसीमीटर में आप डायरेक्ट याद रखिए कि एक डेसीमीटर में दस सेंटीमीटर होते हैं। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए आपका क्या होता है उन्नीस नंबर का कि एक मीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं? तो आप याद रखिए एक मीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं, तो दस डेसीमीटर होते हैं। ठीक है, इसका सही जवाब क्या होगा, क वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए बीसवां नंबर का क्या है कि कौन सी पेंसिल से बनी रेखाएं हल्की होती है। आपको बताना है कौन सी पेंसिल से बनी रेखा हल्की होती है। तो आप सभी को क्या बताए थे कि कौन सी पेंसिल से बनी रेखा हल्की होती है, टू एच का। इसका सही जवाब क्या होगा, ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए अगले नंबर के प्रश्नों को बताते हैं। अब स्टार्ट होता है यहाँ से खंड ख, जो तीस अंक का प्रश्न रहेगा। ठीक है, खंड क ख में टोटल पचास नंबर का प्रश्न रहेगा, जिसमें से आप यहाँ पे जो प्रश्न बनाना है तीस अंक का बनाना है। देखिए यहाँ पे इसके निर्देश को देखिए, यहाँ पे खंड ख के प्राकृतिक दृश्य चित्रण, आलेखन, प्राविधिक कला में से एक का चित्र ही आपको बनाना है। यहाँ पे तीन प्रश्न आपको बताएंगे, उन तीनों प्रश्नों में से केवल एक ही बनाना है। आपको प्राकृतिक दृश्य बनाने आ रहा है तो इसको बनाइएगा, इसके अलावा आलेखन कला बनाने आता है तो इसको बनाइएगा, अथवा में है प्राविधिक कला। तो इन तीनों में से कोई एक ही करना है, सभी प्रश्न को नहीं करना है। एक प्रश्न करते हैं तो इसके लिए तीस अंक आपको निर्धारित किया गया है। अब चलिए प्रश्न देख लीजिए किस प्रकार से प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाले हैं। तो प्राकृतिक दृश्य यहाँ पे देखिए आप, देखिए आपका पहला का अ है कि दिए गए ड्राइंग शीट पर बाईस गुणे अट्ठारह सेंटीमीटर के आयत में ग्रामीण सूर्योदय, देखिए ग्रामीण सूर्योदय का दृश्य चित्रण कीजिए। खेत की ओर जाते हुए किसानों का चित्रण तथा आकाश में पशु आ, कुछ पक्षी बनाना है, गांव बनाना है, झोपड़ियां एवं कुएं के पास घास चरती एक गाय का चित्र बनाना है। चित्रांकन में वाटर कलर या पेस्टल रंगों का प्रयोग करें। चित्रांकन करते समय निम्नलिखित बातों का आपको ध्यान देना है। यदि सही संरचना एवं परिप्रेक्ष्य बनाते हैं तो उसके लिए दस नंबर मिलने वाला है। संयोजन सही से करते हैं तो उसके लिए पाँच, सुसंगत रंगों का चयन का प्रयोग करते हैं तो दस नंबर, आकर्षण एवं सामान्य प्रभाव रहता है तो उसके लिए पाँच। तो टोटल इस प्रश्न के लिए तीस नंबर। यह प्रश्न आ रहा तो ठीक है, अथवा में देखिए अथवा में दिया है, आप आलेखन बना सकते हैं। यहाँ पे आलेखन देखिए क्या है, अगला वाला ब वाला कि दिए गए ड्राइंग शीट पर सोलह गुणे बाईस सेंटीमीटर के आयत में खिड़की के पर्दे के लिए एक इकाई वाला लयबद्ध आलेखन चित्रण कीजिए, जिसमें किसी भारतीय पुष्प होना चाहिए, कलियों पत्तियों का सुंदर संयोजन हो, आलेखन में मछली का लयपूर्ण संयोजन तथा रंग योजना उत्तम हो। आलेखन में कम से कम तीन संगी संगति वाले जल रंगों का प्रयोग करना है। इसकी इकाई की मौलिकता रहेगा तो उसके लिए दस नंबर मिलने वाले हैं। लयात्मक रेखांकन सही करेंगे तो पाँच नंबर, उत्तम रंग संगति होगा तो दस, आकर्षण सामान्य प्रभाव रहेगा तो पाँच, इसके लिए टोटल तीस। तो दोनों प्रश्नों में से कोई एक कर सकते हैं। मान लीजिए ये दोनों प्रश्न भी आपको नहीं आ रहा है तभी भी आपको ऑप्शन में अथवा में दिया है प्राविधिक कला कर सकते हैं। यहाँ पे क्या है कि आपको तीन प्रश्न रहेंगे, प्रत्येक प्रश्न क्या रहेगा दस नंबर का करना रहेगा, टोटल तीस नंबर रहेगा। अब यहाँ पे देखिए कि जब इस प्रश्न को आप हल कीजिएगा तो इसके निर्देश को जरूर पढ़ लीजिएगा जो नोट दिया रहेगा, ठीक है। देखिए नोट क्या है कि निम्नलिखित इसमें टोटल पाँच प्रश्न रहेंगे, उसमें से किन्हीं तीन के उत्तर आपको देना है। सभी प्रश्नों के अंक समान रहेंगे। रचना के निर्दिष्ट रेखाएं, रचनात्मक रेखाएं, अभिष्ट रेखाएं स्पष्ट हो। रचना में रचनात्मक रेखाएं न मिटाएं। रफ कार्य श्वेत फुल स्केप पेपर पर कीजिए। इसे भी अपने उत्तर पत्र के साथ संलग्न कर सकते हैं। अब यहाँ से देखिए क वाला है कि दो असमान वृत्त क और ख की अनुस्पर्शी उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाएं खींचना है। ये प्रश्न आ कीजिए। टोटल देखिए इसमें टोटल पांच प्रश्न देगा, पांच प्रश्न में से तीन प्रश्न करना है और दो छोड़ देना है। या ख देखिए, एक त्रिभुज जिसकी भुजाएं क्रमशः चार सेंटीमीटर, तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर के अंतर्गत एक वृत्त की रचना करना है जो त्रिभुज की तीनों भुजाओं को स्पर्श करे। इसके अलावा एक समद्विबाहु त्रिभुज बनाइए जिसका प्रत्येक आधार कोण पचास अंश का हो, इसके अंतर्गत एक अर्धवृत्त की रचना कीजिए, ठीक है। आपका अगला प्रश्न है कि किसी चतुर्भुज क ख ग घ के क्षेत्रफल के बराबर त्रिभुज की रचना करना है। या एक मापनी खींचिए जिसकी दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर एक मीटर की दूरी पर प्रदर्शित करता है एवं जिसमें मीटर तथा डेसीमीटर पढ़े जा सके। मापनी का निरूपक भिन्न ज्ञात कीजिए। मापनी तीन मीटर छः डेसीमीटर की दूरी पर है। तो इतने ऑप्शन आपको मिलते हैं प्रश्न को हल करने के लिए। अब देखिए खंड ग जो है स्मृति चित्रण से संबंधित है। ये प्रश्न जो है आप सभी सभी के लिए अनिवार्य है। देखिए यहाँ पे दस और दस मतलब दो प्रश्न दो प्रश्न रहेंगे, आपको दस दस नंबर टोटल बीस नंबर का रहेगा। देखिए इसके क्या है दूसरा, इस प्रश्न के दो भाग हैं क तथा ख, दोनों भागों के चित्र बनाना अनिवार्य है। जैसे क का है, क में क्या है कि इसमें पंद्रह सेंटीमीटर से कम नहीं बनाना। जैसे देखिए निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्र पेंसिल के माध्यम से बनाइए, चित्र की माप पंद्रह सेंटीमीटर से कम नहीं रखना है। इसमें आपको देखिए चार चार प्रश्न है। पत्तियों सहित आम बनाइए, पत्तियों सहित अनार, पत्तियों सहित मूली, लौकी, इन चारों में से कोई एक प्रश्न ही आपको करना रहेगा जिसके लिए आपको दस नंबर मिलने वाले हैं, ठीक है। देखिए इसमें क्या है, रेखा का सौष्ठव रहेगा तो चार अंक, आकृति की निरूपकता रहेगा तो छह अंक मिलने वाले हैं। टोटल इस प्रश्न के लिए दस नंबर आपको मिलेंगे, ठीक है।
आपका देखिए अगला प्रश्न क्या है, ख वाला। देखिए इसमें से क्या करना है, निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्र पेंसिल के माध्यम से बनाए, चित्र की माप पंद्रह सेंटीमीटर से कम नहीं रखना है आपको। देखिए आपका पहला रहेगा सुराही, खुला छत, कप और प्लेट, जग, इन चारों में से क्या करना है, एक ही प्रश्न आपको करना रहेगा। इसके लिए भी टोटल दस नंबर है, ठीक है। देखिए आपको कितने ऑप्शन मिल रहा है, इसीलिए आपको बार बार कह रहे हैं कि कला जो चित्रकला है इसके निर्देश जो दिए रहेंगे सामान्य निर्देश, इसको पढ़ना सबसे ज़्यादा जरूरी है। इसलिए कि सभी प्रश्न आपको नहीं करना रहता है, उसमें से कोई मैक्सिमम प्रश्नों को छोड़ना है, कुछ प्रश्नों का आपको हल करना है, ठीक है। अब देखिए इसके अलावा आपको अथवा में भी दिया है, यदि आप इन प्रश्नों को जान रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो भारतीय चित्र से चित्रकला से संबंधित जो प्रश्न है यदि इसके बारे में जा रहे हैं तो इसका आंसर लिख सकते हैं। देखिए क्या है, भारतीय चित्रकला की प्रमुख विशेषताओं को वर्णन संक्षेप में करना है। टोटल कितने नंबर का रहेगा, दस अंक का रहेगा। इसके अलावा देखिए फिर अथवा में दिया है अजंता की गुफाओं के विषय में संक्षिप्त लिखना है, टोटल दस नंबर। अथवा फिर अथवा दिया है कि भारतीय चित्रकला में रंगों का प्रयोग एवं महत्व के बारे में बताना है, टोटल दस नंबर रहेगा, ठीक है। देखिए आपका दूसरा का ख है, ठीक है। चार विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प चुनकर क्रमवार लिखना है। देखिए इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, ठीक है। देखिए इंद्रधनुष में कितने रंग तभी बताएं, सात रंग होते हैं, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन, मतलब स वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से द्वितीय रंग कौन सा है, तो द्वितीय रंग अभी बताएं कि नारंगी द्वितीय रंग के अंतर्गत आता है, ठीक है। तटस्थ रंग कितने होते हैं, तो तटस्थ रंगों की संख्या क्या होता है, दो है, ठीक है। जैसे काला का सफ़ेद, सफ़ेद का काला, तो कितने होते हैं तटस्थ रंग, दो होते हैं। अजंता की प्रसिद्ध गुफाएं किस राज्य में स्थित है, तो अजंता की प्रसिद्ध गुफाएं कहाँ पे है, तो महाराष्ट्र में है। तो इसका सही जवाब ब वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए आप प्रश्न कि मुगल काल के प्रसिद्ध चित्रकार कौन थे, ठीक है। तो मुगल काल के प्रसिद्ध चित्रकार कौन थे, तो मंसूर थे। तो इसका सही जवाब ब वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखिए इसके अलावा क्या आपका कि दो होगा, निम्नलिखित प्रश्नों में चार विकल्प दिए गए, सही विकल्प का चुनकर आपको लिखना है। तो टोटल देखिए ये पाँच नंबर का था, अब पाँच नंबर का ये प्रश्न है। प्रागैतिहासिक काल की गुफाओं को चित्रों की प्रमुख विषय क्या थे, तो इसमें देखिए आपका एक नंबर का ये प्रश्न कितने नंबर का है, एक नंबर का। तो इसका सही जवाब क्या होगा, आखेट के दृश्य थे। क्या थे, आखेट के दृश्य। अगला देखिए दो सौ का कुल नारी भित्ति चित्र कहाँ अंकित है, ये आपका है बाघ में। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए भारतवर्ष में प्रागैतिहासिक चित्र में जिराफ ग्रुप कहाँ पाया जाता है, कहाँ पे पाया जाता है, तो आदमगढ़ में। तो कहाँ पाया जाता है, आदमगढ़ में। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देख लीजिए कि प्रागैतिहासिक चित्रों में मुख्य रूप से कौन सा रंग प्रयुक्त किया गया है, तो कौन सा रंग, तो गेरू रंग प्रयोग किया गया है। तो इसका सही जवाब स वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला देखिए, कांगड़ा शैली के प्रमुख उन्नायक कौन थे? तो कौन थे? तो संसार चंद थे। तो इसका सही जवाब अ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इसीलिए आपको स्टार्टिंग में ही बताए थे कि जो चित्रकला का पेपर होगा उसको जब आप हल कीजिएगा तो प्रत्येक जो निर्देश या नोट दिया रहेगा उसको जरूर पढ़िएगा, ठीक है। तो आपको जितने भी प्रश्न थे सभी प्रश्नों को आपको बता दिए। इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार करके बोर्ड के एग्जाम में जरूर जाइएगा, आपको मैक्सिमम सवाल आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो प्रत्येक जितने भी माडल पेपर है या जितने भी आपको वायरल पेपर आप सभी को बता रहे हैं, उन पेपरों का संपूर्ण हल आप जरूर कीजिए। आप यदि अभी तक उन पेपरों को नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट से जाकर उन सभी पेपरों को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।